नमस्कार दोस्तों, All Hindi Idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आपने phonepe से कोई भी इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किया है और यदि वो आपने गलत bill payment कर दिया है और उस bill payment को यदि आप refund लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आज की video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी बिल पे है और अगर यहाँ से मैं कोई भी कोई भी आपका बिलर हो सकता है जिससे आपने पेमेंट किया हो, इसमें से किसी को भी अगर आपने पेमेंट किया है और यह वो अगर आपने जो नंबर डाला है वो गलत डाल दिया है तो अगर आप उसको refund लेना चाहते हैं, जो भी आपका पेमेंट डेबिट हुआ है तो लेना है तो कैसे लेंगे, आज की video के अंदर हम जानेंगे। दोस्तों, video को आगे बढ़े उससे पहले बता दूं कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार के video के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर हिस्ट्री पे क्लिक करना है और जो भी आपने बिल पे किया होगा वो आपको यहाँ पर हिस्ट्री में शो करेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी बिल पे, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर एक आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो कि phonepe कॉन्टैक्ट phonepe सपोर्ट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर बता दिया जाएगा कि आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो गया है, लेकिन यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा I have other issue, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ से आपसे एक चैट में आपसे बात करी जाएगी, तो यहाँ पर आपको डाल देना I I paid to wrong account, यानी मैंने जो, जो भी नंबर डाला वो गलत डाल दिया। इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। फ़ोन पे ये <clears throat> आपसे चैट के थ्रू ही बात करेगा, इसी टाइप से थोड़ा चैट होगा और आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है। तो यहाँ पर बता दिया गया है कि जो भी आपका जो है वो ऑलरेडी पेमेंट हो चुका है और उसके बाद में आपको क्या करना है, गोइट पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हो कि जो यहाँ पर है जो वो आपका जो टिकट है वो बन जाएगा और जो आपकी रिक्वेस्ट है वो बन जाएगी। 24 घंटे के अंदर अंदर आपका जो भी रिप्लाई होगा जो phonepe के द्वारा कि आपका जो पेमेंट जिसको भी आपने बिलर को पेमेंट किया है वो बिलर आपको जो पेमेंट refund करता है या नहीं करता है, ये phonepe के माध्यम से आपको पता चल जाएगा। और इसके लिए आपको refund लेने के लिए आपको 24 घंटे का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद में आप इसे दोबारा से चेक कर सकते हो। यहाँ पर कई सारे बिलर दिए हुए हैं, तो अलग-अलग बिल, बिलर का अलग-अलग होता है, तो कोई आपको refund करता है या कोई नहीं भी refund करता है। तो जो भी refund करेगा तो आपका जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में दोबारा से क्रेडिट हो जाएगा। तो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक एंड share जरूर कीजिए। फिर मिलेंगे एक अगली नई video में।